कन्या राश शिवालों बचकर 50 मिनट के बाद आप सुभह की कुंडली में बहुत ही बड़ा परिवर्तन होने वाला है और हमें यह संकेत मिल रहा है कि आप सभी के जीवन में कोई गुप्त शत्रू आपको बुरी तरह से फसाना चाहता है लेकिन आज का यह वीडियो आप सभी के लिए रामबान साबित होगा इसे शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा दोस्तों चाहे आप सभी के पास कोई वीडियो क्यों ना आ जाए कितना भी महत्वपूर्ण काम क्यों ना हो सब कुछ छोड़ छाड़ कर इस वीडियो को एक बार अंत तक ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि यह वीडियो आपके दुश्मनों के रचाईता शडियंतर से ही नहीं बचाएगा बलकि आने वाले आज शाम की 6 बजकर 50 मिनट के बाद जो ग्रह गोचर शुभ प्रभाव करने वाले इसे आप सभी के जीवन में कौन-कौन सी बड़ी खुश खबरी आने वाली है उन सभी चीजों से भी अवगत कराने वाले हैं जिससे आप खुशी से उचल पड़ेंगे खुशियों का ठिकाना नहीं रहेगा लेकिन दोस्तों इसके लिए बस आप वीडियो को ध्यान से अंत तक देखिएगा वीडियो शुरू करने से पहले जितना भी मातारानी के सच्चे भक्त हैं प्यार भक्त हैं सर्व प्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हरदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा मातारानी का सीधा आशीरवाद किसी को प्राप्त होगा जी हाँ दोस्तों आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आप सुबह के लिए भगवान शनी देव और माता लक्षमी का दिया हुआ सबसे बड़ा वर्दान समय है जिसे पाने के लिए आप कितने समय से तड़प रहे थे जी हाँ दोस्तों वह कहते हैं ना भगवान के घर देर है मगर देर नहीं लेकिन दोस्तों लेकिन अब आप खुश रहे क्योंकि आप भगवान आप सभी की किस्मत को फिर से चमकने वाले हैं आपकी किस्मत को देखकर दुश्मन के माथे से पसीना निकलने वाला है आपकी किस्मत अब तरक्की के घोडे पर सवार हो चुकी है और आने वाले समय में यह और भी उँचाईयों को छूने वाली है मेरे प्यारे मित्रों आपकी किस्मत ने अब ऐसी पलटी मारी है कि सब लोग बस देखते रह जाएंगे अगले 48 घंटों में आपके जीवन में एक जबरदस्त बदलाव आने वाला है यह जोतिश कार्यक्रम बेहत खास है और संपूर्ण रूप से ग्रह गोचर के प्रभावों पर आधारित है इसलिए इसे थोड़ा भी मिस ना करें क्योंकि आपकी किस्मत अब आपके पक्ष में होने जा रही है जी हाँ प्यारे दोस्तों आने वाले 48 घंटों के भीतर तीन बड़े ग्रह आपकी कुंडली में अपना प्रभाव डालने वाले हैं इस ग्रह के असर से आपका भाग्य बदल जाएगा और यह परिवर्तन आपके लिए एक सुखद अनुभव लेकर आएगा अगले 48 घंटों में आपको ऐसा अनुभव होगा जैसे पैसों की बारिश हो रही हो और आपकी जिंदगी में खुशियों की बाड़ आ गई हो यह एक ऐसी घंटना है जो आपकी जिंदगी को पूरी तरह बदल देगी इसलिए प्यारे दोस्तों इस जियोतिश कारेकरम को बिलकुल भी नजर अंदाज मत करना और इसे पूरा देखना क्योंकि यदि आप इसे नहीं देखते तो बाद में जरूर पच्छताएंगे आने वाले समय में आपकी खुशखबरी का ऐसा द्वार आने वाला है जिसे देखकर आपके विरोधी हैरान रह जाएंगे हाँ प्यारे दोस्तों वह खुशखबरी जिसका आपको बरसों से इंतजार था अब बस एक जटके में आपके पास आने वाली है भगवान के घर देर है पर अंधेर नहीं अगर कल सूर्य के उदय से पहले आपका भाग्य नहीं बदला तो फिर आप मेरा नाम बदल देना अब हर तरफ बस आपकी जीत की चर्चा होगी और आपके काम्याबी के इंडे चारों और लहराएंगे ऐसी खुशखबरी ना तो आपने पहले कभी सुनी होगी ना ही शायद आगे सुन पाएंगे यह एक सुनहरा मौका है इसका पूरा फाइदा उठाएं वरना जिंदगी भर भटकते रह जाएंगे देवों के देव भगवान भोले नात के आशीरवाद से अब आप सोने के महल में राज करने के लिए तयार हो जाईए प्यारे दोस्तों यह समय है अपने सपनों को सच होते देखने का और आपके जीवन में छपर फाड़ खुशियों की बोचार आने वाली है अब हर जगह बस आपके काम्याबी की गूंज होगी जी हां आने वाले 48 घंटों में दो बड़ी और अद्भुद घटनाएं आपकी राशेवालों की कुंडली में घटने जा रही है अचानक आपकी किस्मत ऐसा मोड लेगी की आपको जीवन के सारे सुख मिल जाएंगे देवों के देव भगवान भोले नाथ एक नया खेल शुरू करने जा रहे हैं यह दिन आपके लिए बेहद लाबदायक साबित होगा क्योंकि दस बड़ी खुशखबर ही आपका इंतजार कर रही है जी हाँ प्यारे दोस्तों भगवान भोले नाथ का यह वादा है कि आपकी जिन्दगी बदल जाएगी कहते हैं भगवान सबको एक मौका जरूर देते हैं और यह मौका आपके लिए है भोले नाथ के आशीरवात से अब आपके हर प्रयास में जीत होगी जब व्यक्ति का समय अच्छा होता है तो जीवन में सब कुछ शुब होता है और अब यही समय आपके साथ है जी हां आने वाले 48 घंटों में ऐसा बड़ा बदलाव आएगा कि आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा यह परिवर्तन इतना गहरा होगा कि आपका दिमाग भी चकरा जाएगा यह जोतिश कार्यक्रम आपके लिए एक साधारन जोतिश कार्यक्रम नहीं बलकि एक वर्दान है इस समय सोचने का नहीं बलकि सभी काम छोड़ कर जोतिश कार्यक्रम को अंत तक देखने का है जो इस जोतिश कार्यक्रम को अंत तक देखेगा वही अपने जीवन में बदलाव भगवान भोलेनात का आशीरवाद अब आपकी किस्मत को निखारने वाला है। शायद आपको इस पर विश्वास ना हो। लेकिन जब यह बदलाव आपके जीवन में दिखने लगेगा तो आपको खुद यकीन हो जाएगा। तो उसकी किस्मत बदल जाती है। यह दो घटनाएं जो आपकी राश्य में होने जा रही है। उन्हें रोकने की ताकत दुनिया में किसी के पास नहीं है। यह सबकुछ भगवान के 33 करोड देवी देवताओं के आशीरवाद से हो रहा है। आपकी प्रतीक्षा अब समाप्थ होने वाली है। और आपको अपने धैर्य का फल मिलने वाला है। जब सारे दर्वाजे बंध हो जाते हैं तब भी भगवान का दर्वाजा खुला रहता है। इसलिए ईश्वर से उम्मीद रखिए अगर आप चाहते हैं कि जीवन में कभी धोखा ना मिले तो ईश्वर पर और खुद पर विश्वास बनाए रखें। आपने अपने जीवन में हमेशा इमांदारी से काम किया है और अब उस इमांदारी का फल आपको मिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, जब आप सही रास्ते पर चलते हैं और अच्छे कर्म करते हैं तो ईश्वर आपकी छोटी मोटी गलतियों को माफ कर देते हैं। क्योंकि अंजाने में की गई गलती, कोई बड़ी गलती नहीं होती, लेकिन जो इनसान जान बूज कर गलती करता है, उसे इश्वर कभी माफ नहीं करते और उसे दंड दे कर ही रहते हैं, एक व्यक्ती ने इश्वर से कहा, मैं अपराधी हूँ, इश्वर ने जवाब दिया, क्षमा कर दूँगा, मैंने कह परेशान हूँ, मैं, इश्वर ने कहा, संभाल लूँगा, मैंने कहा, अकेला हूँ, मैं इश्वर, बोले हमेशा साथ हूँ मैं, मैंने कहा, बहुत उदास हूँ मैं, इश्वर ने कहा, नजर उठा कर देख, तेरे आस पास हूँ, मैं यही कारण है, कि मैं कहता हूँ, जहा कोई नहीं होता, वहीं इश्वर होते हैं अगर यह बात समझ में आई हो तो इस ज्योतिश कार्यक्रम को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से लिखें जी गुरुजी आप बिल्कुल सही कह रहे हैं अब हम आगे बढ़ते हैं इस ज्योतिश कार्यक्रम को अंत तक देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि किस प्रकार से आपको लाभ मिलेगा चाहे वह नौकरी, व्यापार, करियर, व्यवसाय स्वास्थिपारिवारिक जीवन या दैनिक दिन चर्या से संबंधित हो हम इन सभी विशयों पर विस्तार से चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा निवेदन है कि यदि आपने इस ज्योतिश कार्यक्रम को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक करें जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं वे चैनल को सबसबब कर ले साथी बेल आइकन को दबा कर आल पर सेट कर ले ताकि आपको हमारी नई ज्योतिश कार्यक्रम की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे अब भगवान भोले नाथ जी का नाम लेकर इस ज्योतिश कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं एक सुन्दर और अनमोल विचार के साथ किसी ने खूब कहा है जिन्दगी के सिर्फ दो दिन होते हैं एक दिन आपके पक्ष में और एक दिन आपके खिलाफ जिस दिन आपके पक्ष में हो उस दिन अभिमान मत करना और जिस दिन आपके खिलाफ हो उस दिन सब्र से काम लेना क्योंकि वक्त बदल जाएगा जो बदला जा सकता है उसे बदलो जो बदला नहीं जा सकता उसे स्वीकार करो और जो स्वीकार नहीं किया जा सकता उससे दूर हो जाओ लेकिन खुद को खुश रखना यह भी एक बड़ी जिम्मेदारी है पच्तावा अतीत को नहीं बदल सकता और चिंता भविश्य को नहीं संभार सकती इसलिए वर्तमान का आनंद लेना ही जीवन का सच्चा सुख है अगर यह बात समझ में आई हो और गुरु जी की इन बातों से आप सहमत हैं तो इस जोतिश कार्यक्रम को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें जी गुरु जी आप बिलकुल सही कह रहे हैं प्यारे दोस्तों अगर आप भगवान पर विश्वास रखते हैं तो उनकी शक्ती पर भी विश्वास करना सीखिए भगवान अकसर आपकी भक्ती धैर्य और सच्चाई की परीक्षा लेते हैं और आने वाले 48 घंटों में आपके साथ भी कुछ ऐसा ही होने वाला है आपने बिलकुल सही सुना आने वाले 48 घंटों के भीतर दो बड़ी और अदभुद घटनाएं आपके जीवन में होने जा रही हैं यह ऐसी घटनाएं होंगी जिनकी आपने कभी कलपना भी नहीं की होगी यह खुशखबरी आपके पूरे परिवार को खुशियों से भर देगी जी हाँ आपके जीवन में इतनी बड़ी और सुखद घटनाएं घटित होंगी कि आपके परिवार के लोग खुशी से जूम उठेंगे यह बड़ी और महत्वपूर्ण खुशखबरी क्या होगी? कौन-कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है? किस-किस क्षेत्र से भारी धन लाब होगा? और किस प्रकार भगवान का चमतकार आपके जीवन में प्रकट होगा? यही सब हम इस जियोतिश कार्यक्रम में चर्चा कर प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक ऐसा राज खोलने जा रहा हूँ, जिसे जानकर आपके होश उड़ जाएंगे. यह एक ऐसा सच है, जो आपके रोंग्टे खड़े कर देगा. यह सच्चाई आपके सामने होते हुए भी, आप इसे अब तक नहीं जानते थे. ल आप वह समय आ गया है कि इस जूट के परदे को हटाया जाए, जिससे आपके जीवन में छिपे हर भ्रम और धोखे का अंत हो सके. यह जयोतिश कार्यक्रम आपके वर्तमान भूतकाल और भविश्य सभी पर असर डालने वाला है. लेकिन सबसे पहले आप इस जयोतिश कार्य कर दें क्योंकि यह आपके लिए बिलकुल निशुल्क है और आपके इस छोटे से समर्थन का मेरे लिए बहुत महत्व है. मैं जानता हूं कि आप अब तक इस राज्य से अंजान थे, लेकिन अब इसे जानने का समय आ गया है. इस जयोतिश कार्यक्रम में मैं आपको एक ऐस जानकारी देने जा रहा हूं, जिसे जानकर आपके जीवन में अगले 24 घंटों में ऐसी घटनाएं घट जो आपको हैरान कर देंगी. आपके परिवार के सदस्य दादी नानी सभी इस बात को सुनकर चौक जाएंगे. अगले 24 घंटे आपके जीवन के सबसे महत्व परिक्षण हो सकते हैं, इसलिए इस ज्योतिश कार्यक्रम को ध्यान से देखना बहुत जरूरी है. अगर आपने इसे पूरा नहीं देखा, तो हो सकता है भगवान भी आपको बचाना सके. मैं आपसे वादा करता हूं, कि जो बातें मैं यहां कहने वाला हूं, वे आपके द जुकावट से बचने के लिए इस ज्योतिश कार्यक्रम को एक बंद कमरे में देखना सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि जो जानकारी मैं सांझा करने वाला हूं, उसे सुनकर आप खुद को संभाल नहीं पाएंगे. यह ज्योतिश कार्यक्रम आपके जीवन के हर दुख को दूर कर सकता है. आज जो रहस्य मैं उजागर करने जा रहा हूं, वह आपके सभी कश्टों का अंत कर सकता है. आपको केवल ध्यान से सुनने और समझने की जरूरत है कि मैं क्या कह रहा हूं. यह जानकारी आपकी जिन्दगी का एक नया अध्याय को खोल सकती है. अगर आप इस महत्वपूर्ण जानकारी को पूरी तरह से ग्रहन कर रहे हैं. साथ ही कमेंट बॉक्स में ओम विश्नु देवाय नमः और ओम महा कालेश्वर नमः. जरूर लिखें. यह सिर्फ एक साधारन कमेंट नहीं है, बलकि एक शक्ती है, जो आपके जीवन को पूरी तरह से ब मेरे उपर भरोसा करें और इस जोतिश कार्यक्रम को पूरा देखें. जब यह जोतिश कार्यक्रम समाप्त होगा, तो आप खुद को एक नए जीवन में पाएंगे. इसे नजर अंदाज करना आपके लिए एक बहुत बड़ी भूल साबित हो सकती है. इस जोतिश कार्यक्रम को ध्यान से देखा और धिये गए निर्देशों के अनुसार कार्य किया. तो आपके जीवन में खुशियों का एक नया अध्याय शुरू होगा. याद रखें, यह कोई साधारन जोतिश कार्यक्रम नहीं है. यह आपकी जिन्दगी को बदलने की क्षमता रखता है. जोतिश लाइक और कमेंट करना ना भूलें. क्योंकि यह आपके लिए बेहद महत्तोपूर्ण है. अब समय आ गया है. आपके जीवन के सबसे बड़े रहस्य को जानने का. ध्यान पूर्वक सुने समझे और जोतिश कार्यक्रम के अंत तक बने रहे. क्योंकि इससे आपका जीवन ए रहतर बनाएगा. अगले 24 घंटे आपके लिए एक नई शुरुआत की तरह होंगे. इसी लिए शुरू से अंत तक जोतिश कार्यक्रम में बने रहे. ताकि आपको हर जानकारी सही तरीके से मिल सके. आने वाले 24 घंटे आपके लिए खुशियों से भरे होंगे. क्योंकि इन अच्छी नौकरी की तलाश में दर-दर भटक रहे थे, तो अब परिस्थितियां आपके लिए बदलने वाली है. आपको एक अच्छे पद पर नौकरी मिलेगी और जो वेतन आपको मिलेगा, उससे आपका घर-परिवार भी खुशहाल हो जाएगा और आपकी सारी परेशा सकते हैं. इसलिए किसी भी निवेश से पहले अच्छी तरह सोच विचार करें. हर कोई आपका फायदा नहीं सोचता, बलकि पहले अपना लाभ देखता है. ऐसे में बिना पूरी जानकारी के निवेश करने से बचे, वरना आपका पैसा डूब सकता है. वहीं नौकरी करने वालों के लिए यह समय तरक्की और नए अवसर लेकर आ सकता है. किस्मत आपका साथ देगी और आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा. लेकिन ध्यान रखें कि अपनी मनमर्जी से फैसले ले ना ले. आप स्वभाव से बहुत सरल और सच्चे इनसान हैं. इसलिए दूसर आपको बता दें. यह दो देवता समय समय पर आपके घर आते रहते हैं और जब भी यह दोनों देवता आपके घर आते हैं तो आपको कुछ ना कुछ ऐसा संकेत जरूर देता है ताकि आप यह पता लगा सके. यह दो देवता आपके घर आने वाले हैं. लेकिन प्यारे दोस दोस्तों, आज इस जोतिश कार्यक्रम में आपको कुछ ऐसा संकेत के बारे में बताने वाले हैं, जिससे आप यह पता लगा सकते हैं, कि वह कौन सा दो देवता है जो आपके घर आने वाला है, और क्यों यह देवता आपके घर आने वाले हैं? प्यारे दोस्तों, सब कुछ इस जोतिश कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं, लेकिन प्यारे दोस्तों, अगर आप इस बार इन देवताओं को पहचान नहीं पाए, अगर इस बार इन देवताओं का संकेत आप समझ नहीं पाए, तो आपके लिए बहुत भारी मुसीबत खड़ा हो सकता है। प्यारे दोस्तों इन देवताओं ने ही यह फैसला लिया है कि आपका जिंदगी स्वर्ग जैसा सुन्दर बना देंगे। लेकिन प्यारे दोस्तों इन देवताओं का भी कुछ मांग है जिसे आपको पूरा करना होगा। प्यारे दोस्तों अगर आप यह एक चीज खुशी-खुशी इन देवताओं को दे देते हैं तो यह दोनों देवता आपसे बहुत अधिक प्रसन्न हो जाएंगे। यह दोनों देवता आपसे बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे। यह दोनों देवता मिलकर आपको करोड़ और प्यारे दोस्तों, यह दोनों देवता आपके घर में प्रवेश करेंगे, उससे पहले आपको यह एक संकेत अवश्य देंगे, तो प्यारे दोस्तों, अगर अगले 24 घंटे के अंदर आपको यह एक संकेत मिलता है, तो समझ जाईए कि यह दो देवता आपके घर में तक देखना फिलहाल मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ प्यारे दोस्तों आपके लिए इतना खास और महत्वपूर्ण जानकारी तयार करने में मुझे काफी ज्यादा समय लगता है उसके बाद आपके लिए इतना खास महत्वपूर्ण जानकारी तयार होता है और इसके ब प्यारे दोस्तों, यही आपसे एक छोटा सा विंती है प्यारे दोस्तों, अब आपके साथ जो होने वाला है, उसे देख कर आज पडोस के लोगों में खलबली मच जाएगा प्यारे दोस्तों, आपके आज पडोस के लोगों में बवाल मच जाएगा जी हाँ प्यारे दोस्तों ऐसा बड़ा परिवर्तन आपका जीवन में होने वाला है प्यारे दोस्तों अब आपका जीवन का इतिहास बदलने वाला है अब आपका जिंदगी पहले जैसा नहीं रहेगा अब आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगा प्यारे दोस्तों मेरा बात मजाक समझने की भूल मत करना, मेरा बात हलके में मत लेना, वरना बहुत पच्छता होगे प्यारे दोस्तों आपको बता दें, अगले 24 घंटे तक किसी भी प्रकार की कोई गलत कार्य ना करें अगले 24 गंटे तक बहुत ज्यादा सावधान рहने की आवश्यक्ता है क्योंकि प्यारे दोस्तों आपकी छोटी सी गलती और आपका पूरा जिन्दगी तबाह कर सकता है प्यारे दोस्तों आपको बता दें अगले 24 गंटे तक आप जितना ज्यादा सतर्क रहेंगे आपके उपर इन देवताओं का कृपा उतना ही अधिक होगा प्यारे दोस्तों ये दोनों देवता मिलकर आपको बहुत बड़ी-बड़ी कामियाभी देंगे ये दोनों देवता मिलकर आपके साथ बहुत बड़ा-बड़ा चमतकार करेंगे प्यारे दोस्तों यह दोनों देवता 24 गंटे के अंदर आपके घर में प्रवेश करने वाला है इसलिए आपको अपने घर के साफ सफाई पर बहुत अधिक ध्यान देना होगा प्यारे दोस्तों अगर आप अपने घर की साफ सफाई पर अच्छे से ध्यान नहीं देंगे तो यह दोनों देवता आपके घर के दर्वाजे से ही वापस लोट जाएंगे और आपसे क्रोधित हो जाएंगे इसलिए प्यारे दोस्तों घर का अच्छे से साफ सफाई करना अनिवार्य है घर का एक-एक कोना अच्छे से साफ होना चाहिए प्यारे दोस्तों, 24 गंटे के अंदर यह दोनों देवता आपके घर प्रवेश करेंगे 24 गंटे के अंदर इन दोनों 24 गंटे के अंदर देवताओं का चरण आपके घर आंगन में पढ़ने वाला है और आपका जिंदगी बदलने वाला है तो प्यारे दोस्तों, आखिर आप ये पता कैसे लगाएंगे, कि ये दोनों देवता आपके घर प्रवेश करने वाले हैं, ये दोनों देवता आपके घर आने वाले हैं, तो प्यारे दोस्तों आपको बता दें, ये दोनों देवता आपके घर आएंगे, उसके पहले आपके गर में साप दिखाई देगा। प्यारे दोस्तों आपके घर में अगले 24 घंटे के अंदर कोई साप दिखाई देता है। तो समझ जाईए कि आपके घर में देवों का देव, महादेव जी और जगत का पालनहार, भगवान, श्री कृष्ण जी आपके घर आने वाले हैं और आ मैं आपको गारंटी देता हूँ। प्यारे दोस्तों, गीता की कसम खाकर कहता हूँ, यह व्यक्ती आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, यह व्यक्ती आपका सबसे बड़ा गद्दार है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, इस व्यक्ती को आप पहचान नहीं पा रहे ह यह व्यक्ति आपके आसपास ही रहता है लेकिन फिर भी आप इसे पहचान नहीं पा रहे हैं। प्यारे दोस्तों, आज की जियोतिश कार्यक्रम बिल्कुल भी नजरंदाज मत करना। आज का जियोतिश कार्यक्रम बहुत कीमती है। प्यारे दोस्तों, बहुत अच्छे से जाच परताल करके, बहुत अच्छे से विशलेशन करके, आज इस जियोतिश कार्यक्रम का निर्मान किया गया है। जो की प्यारे दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत खास और महत्व पूर्ण है। प्यारे दोस्तों, यह जोतिश कार्यक्रम नहीं। जोतिश कार्यक्रम आपके लिए रामबान साबित होगा। बस आपको जोतिश कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना होगा। प्यारे दोस्तों, इस जोतिश कार्यक्रम के माध्यम से आपका दुश्मन का परदाफाश करने वाले हैं। जी हाँ प्यारे दोस्तों, दुश्मन का सच्चाई आप सभी को बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, आपको इस व्यक्ति से बच कर रहना होगा, क्योंकि प्यारे दोस्तों, यह व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है और आपके ही घर में छुपा है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, आप पिछले कई सालों से कई महीनों से बड़ी-बड़ी परेशानियों का सामना कर रहे हैं, क्योंकि प्यारे दोस्तों, आप जिस हिसाब से महनत कर रहे हैं, उस हिसाब से आपको महनत का फल नहीं मिल रहा है। प्यारे दोस्तों पहले आप जो भी काम करते थे उस काम में आपको सफलता मिलता था लेकिन अब बिल्कुल उसका उल्टा हो रहा है अब आप जो भी काम करते हैं वह काम आपका पूरा नहीं हो पता है आखिर ऐसा आपके साथ क्यों होता है इसका मुख्य कारण क्या है सब कु कर रहे हैं ऐसा लग रहा है किसी ने आपका किस्मत को बांध रखा है जिस वजह से हर एक मोड पर आपको असफलता मिलता है प्यारे दोस्तों आपको बता दें अब आपके जीवन भी एक के बाद एक बड़ा चमतकार देखने को मिलेगा लेकिन प्यारे दोस्तों अब आपको थोड़ा बहुत सावधान रहना होगा प्यारे दोस्तों आपको बता दें जो आज इस ज्योतिश कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देख लेगा उस व्यक्ति का भाग्य बदल जाएगा उस व्यक्ति का किस्मत चमक जाएगा इसलिए प्य तोटा हो या बड़ा आप सबका सम्मान करते हैं लेकिन प्यारे दोस्तों आपके साथ इसका बिलकुल उल्टा होता है आपका कोई भी व्यक्ति सम्मान नहीं करता है कोई भी आपका मेहनत का सराहना नहीं करता है और आपको आपका मेहनत का फल भी नहीं मिलता है आखिर ऐसा क लोग आपको मान सम्मान नहीं देती हैं, किस वजह से आपको मेहनत का फल नहीं मिलता है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से आपको बताने वाले हैं, बस आपको इस जोतिश कार्यक्रम को अंत तक देखना होगा। आप जीवन में धेर सारा तरक्की करें, बड़ी-बड़ी का काम्याबी हासिल करें, आप अपना जीवन अच्छे से जी ऐसा यह व्यक्ति कभी नहीं चाहता है। इसलिए प्यारे दोस्तों, इस नाम के व्यक्ति से आपको दूर रहना होगा, नहीं तो प्यारे दोस्तों, यह कलपना भी नहीं किये होंगे कि आपके साथ ऐसा कोई घटना होने वाला है। प्यारे दोस्तों, अब जो आपके साथ होगा, उसके बारे में सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, अब जो सच्चाई आपको बताने वाले हैं, उसे सुनकर आपका पैरो तले जमीन खिसक जाएगा क्योंकि प्यारे दोस्तों आपका दुश्मन कोई बाहर का व्यक्ति नहीं है आपका दुश्मन आपके ही घर में छुपा है प्यारे दोस्तों आपका परिवार का ही एक व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है और यह व्यक्ति पिछले साथ जन्मों से आपके पीछे हाथ धोकर पड़ा है यह व्यक्ति आपको अपने हाथों से बरबाद करना चाहता है इसलिए दो प्यारे दोस्तों मेरा आप से सलाह रहेगा कि इस व्यक्ति से आप थोड़ा दूरी बना लें और आप अपना कोई भी गुप्त राज इस व्यक्ति को ना बताएं प्यारे दोस्तों ये व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है इस व्यक्ति से आप जितना सावधान रहेंगे आपके लिए उतना ही अच्छा रहेगा प्यारे दोस्तों इस व्यक्ति का नाम आर अक्षर से शुरू होता है अगर आपके परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति है जिनका नाम आर अक्षर से शुरू होता है तो उनसे थोड़ा दूरी बना ले नहीं तो प्यारे दोस्तों, यह व्यक्ति आपका पूरा जिंदगी बर्बाद करके रख देगा इस बात की गारंटी है प्यारे दोस्तों, बागेश्वर धाम का भविश्यवानी कभी गलत नहीं होता है अब यह घटना हर हाल में होकर रहेगा प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, 24 घंटे के अंदर आपको बहुत बड़ी खुश्खबरी मिलेगा, लेकिन आपको जियोतिश कार्यक्रम पूरा अंत तक देखना होगा प्यारे दोस्तों, 24 घंटे के अंदर आप करोडों का मालिक बन जाएंगे, ऐसा बड़ा चमतकार आपके जीवन में होने वाला है लेकिन प्यारे दोस्तों, इस जियोतिश कार्यक्रम में जो महत्वपूर्ण बातें आपको बताने वाले हैं, उसे ध्यान से सुनना होगा प्यारे दोस्तों, यकीन मानिये, आपका जिन्दगी स्वर्ग से भी सुन्दर हो जाएगा अगर ऐसा नहीं हुआ, तो मैं आपको मोह मांगा, इनाम दूँगा लेकिन प्यारे दोस्तों, जैसे हमने आपको कहा कि इस जोतिश कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना होगा वैसे ही आपको जोतिश कार्यक्रम पूरा अंत तक देखना होगा प्यारे दोस्तों दूध का दूध पानी का पानी कर दूँगा बस जोतिश का रिक्रम अंत तक देखना प्यारे दोस्तों आपको बता दें जब किसी व्यक्ति के जीवन में अचानक बहुत बड़ा बदलाब होता है जब किसी व्यक्ति के जीवन में अचानक बहुत ज्यादा धन लाब होता है यूं कहें तो जब किसी व्यक्ति के साथ अचानक बहुत बड़ा-बड़ा चमतकार होने लगता है तो वह इंसान खुशी के मारे रोने लग जाते हैं जी हाँ प्यारे दोस्तों आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं खुशी के मारे अपने आंसू को रोक नहीं पाते हैं और ऐसा ही कुछ अब आपके साथ होने वाला है ऐसा ही कुछ आपके जीवन में घटना घटित होने वाला है प्यारे दोस्तों, जिस चीज के बारे में आप कभी कलपना भी नहीं किये थे, वह चीज अब आपको मिलने वाला है, अब आपका सभी सपने सच होने वाले हैं प्यारे दोस्तों, हम प्रार्थना करते हैं कि प्रभु आप सभी को अपने चरणों में स्थान दें और भरपूर धन संपत्ति प्रदान करें। जी हां, समय आ गया है, अब आप राजा महाराजाओं को भी पीछे छोड़ देंगे। एक बहुत बड़ी दिव्यशक्ति का आगमन आपके जीवन में होने जा रहा है और आपकी किस्मत जल्द ही बदलने वाली है। देवों के देव महादेव की तीसरी आँख खुल चुकी ह और आज के बाद से आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन आने वाला है। ये घटना सब को चकित कर देगी। लोगों के साथ अन्याय हो रहा है। महादेव ने अपनी तीसरी आँख खोल दी है। अब जल्द ही एक बड़ा परिवर्तन होगा और न्याय का तांडव देखने को मिलेगा। जी हाँ, यह प्रकृति का नियम है। इसी लिए लोगों की बातों को अपने दिल पर मतलें। सबसे बड़ा रोग है। क्या कहेंगे लोग लोगों की बातों को नजर अंदाज करें और अपनी मन्जिल की ओर आगे बढ़ते रहे। जिस दिन आप सफल होंगे वही लोग जो आज आज आपके पीछे बुराई कर रहे हैं। आपकी सफलता के पीछे-पीछे भागेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आप कैसे सफल हुए। अगर आप गुरू जी की इन बातों से सहमत हैं और इन्हें समझ पाएं हैं तो इस जोतिश कार्यकरम को लाइक जरूर करें। क्योंकि हम बड़ी मेहनत से ग्रिह गोचर के आधार पर यह जोतिश कार्यकरम बनाते है और इसके लिए आपका एक लाइक बनता है नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव और जयमाता दी जरूर लिखें। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। कौन सी खुशखबरी आपको मिलेगी और कौन सी सावधानिया आपको बरतनी होंगी। प्यारे दोस्तों आपके जीवन में एक बड़ा धमाका होने वाला है। आपकी कुंडली में जबरदस्त बदलाव आएगा और खुशियों का बम फूटने वाला है। जी हाँ, पैसों को लेकर एक बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रही है ये इतनी बड़ी खुशखबरी होगी कि आप खुशी से जूम उठेंगे। हमने कभी सोचा भी नहीं था कि भगवान इतना बड़ा चमतकार करेंगे। अब आपका जीवन बदलने वाला है। वह सपने जो वर्षों से अधूरे पड़े थे अब पूरे होने वाले हैं। अच्चाई को कोई दबा नहीं सकता और बुराई को कोई उभार नहीं सकता। अब ईश्वर आपके साथ न्याय करने वाले हैं। बुरे कर्म करने वालों को दंड मिलेगा और अच्छे कर्म करने वालों को उनके कर्मों का फल मिलेगा। अगर आप यह सोच रहे हैं कि यह स जिन्ता करने की जरूरत नहीं है, अब समय आ चुका है, बस अपने धैर को बनाए रखें और सब कुछ ईश्वर पर छोड़ दें। अब ईश्वर ही आपके जीवन की दिशा तै करेंगे और वही करेंगे जो आपके लिए उचित होगा। आप सही सुन रहे हैं, मेरे प्रियमित्रों, अब आप सफलता के नए शिखर पर पहुँचने वाले हैं। भगवान महादेव ने आपके लिए साथ शुब संदेश भेजे हैं, जो आने वाले 24 घंटों के भीतर आपको मिलेंगे। यह संदेश आपके जीवन को बदल देंगे और वह समय आने वाला है। जब आपके जीवन में खुशियों का जहरना बहने लगेगा, यह समय आपके लिए अत्यंत शुब होगा और आप काम्याबी के जंडे गाड़ने वाले हैं। खास बात यह है कि ने वाले 24 घंटे आपके लिए भाग्य का उदय करने वाले हैं। आपके जीवन में जो भी कष्ट, संकट और परिशानिया हैं वे अब दूर होने वाली हैं। मेरे प्यारे मित्रों, अब वह समय आ गया है जब आपके सारे दुख हमेशा के लिए समाप्त हो जाएंगे। भगवान महादेव की कृपा से आपकी जिंदगी में वह चमतकार ह जिसकी आपने कभी कलपना भी नहीं की होगी। कई बार हमारे जीवन में अप्रत्याशित रूप से कुछ अच्छा हो जाता है और यही इस बार भी होने जा रहा है। आज रात बारह बजे के बाद आपकी जिंदगी में एक नई शुरुआत होगी। कल सुबह सूर्योदय से पहले आपके जीवन में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। और यह बदलाव देवों के देव, भगवान, महादेव की कृपा से होगा। आपके जीवन की सारी परेशानियां दुख और संकट समाप्त हो जाएंगे और खुशियों का सैलाब आपके जीवन में जी हाँ, आपके सारे अधूरे सपने अब सच होने वाले हैं। यदि आप अपने सपनों को हकीकत में बदलना चाहते हैं, तो इस ज्योतिश कार्यक्रम को अंत तक जरूर देखें। हम इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। इस ज्योतिश कार्यक्रम में हम बताएंगे कि अगले 24 घंटे आपके लिए कैसे रहेंगे। आपका व्यापार, नौकरी, बिजनेस, स्वास्थ्य, लव लाइफ और धन का लेंदेन कैसा रहेगा। इन सभी पहलूँओं पर विस्ता से चर्चा की जाएगी। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी विनती है। अगर आप भगवान महादेव के सच्चे भक्त हैं तो उनके प्रती सच्चे आस्था रखें। ज्योतिश कार्यक्रम को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में तीन बार हर हर महादेव और ओम नमह शिवाय जरूर लिखें। भगवान महादेव कभी अपने भक्तों को निराश नहीं करते। उनके आशीरवात से आपकी खाली जोली खुशियों से भर जाएगी तो प्रेम से बोलिए। हर हर महादेव अब आपके सामने वह समय है जब पूरी दुनिया आपके कदम में होगी। आपको सिर्फ दो बातों का ध्यान रखना है और आपकी जिन्दगी बदल जाएगी। यदि आपने इन बातों को समझ लिया और समय रहते इन्हें अपना लिया तो भगवान महादेव के आशीरवात से आपको जीवन में श्रेष्ठ और बहतरीन परिणाम मिले आप एक खुशहाल और सफल जीवन जीने में सक्षम होंगे। यह दुनिया मतलब ही है और इसमें कई ऐसे लोग होते हैं जो आपको निराश और नेगेटिव करते हैं। जब आप कुछ करने की ठान हैं तो यह लोग तुरंत कह देंगे तुम नहीं कर पाओगे। यह तुम जीवन में सफल हो पाएंगे और आगे बढ़ेंगे। अगर आपको यह बात समझ में आई हो तो बोलिए जीहां गुरुजी आप सही कह रहे हैं आपके जीवन में बड़ा बदलाव आने वाला है और यह बदलाव आपकी जिन्दगी को चार चांद लगा देगा। यह कोई मजाक नहीं है। ज्योतिष शास्त्र की भविश्यवानी कभी गलत नहीं होती। जी हां आज आपके जीवन का एक नया अध्याय शुरू होने वाला है। एक तरह से कहें तो आपकी किस्मत का दूसरा पन्ना खुलने वाला है। हम आपको यह बताना चाहते हैं कि आपके जी जीवन में बहुत ठोकरें मिल रही हैं तो समझ लीजिए कि आप बहुत जल्द एक बड़ी सफलता प्राप्त करने वाले हैं। यह सच है कि ईश्वर सच्चे इंसान को थोड़ी देर से लेकिन पूरी इमानदारी के साथ देते हैं। वहीं गलत रह पर चलने वाले लोग भ भगवान शनिदेव भी कहते हैं कि भले आप थोड़ी कम कमाई करें लेकिन सही रास्ते पर चलकर कमाईए। अगर आप सही राह पर चलेंगे तो भगवान भी आपका साथ देंगे। भगवान शनिदेव आपको कौन-कौन से पांच शुभ संकेत देने वाले हैं और आपक करते हैं न्याय के देवता, भगवान शनिदेव की जिन्होंने आपके भाग्यकों को लिख दिया है। आज आपको पांच बड़े शुभ संकेत मिलने वाले हैं। सबसे पहले खुशखबरी ये है कि नौकरी करने वालों नौकरी में बात प्रमोशन मिल सकता है। चारों त भूल कर भी भगवान शनिदेव को नाराज मत कीजिएगा। इसके लिए आप काले कुत्ते को एक रोटी जरूर खिलाएं। लोहे की चीज को लात ना मारे और काला तिल किसी गरीब को जरूर दान करें। और तीन विध्वा औरत से आशीरवाद जाकर ले ले। इससे भग भगवान शनिदेव का आशीरवाद आप सभी के जीवन पर सदैव रहेगा।